Hello students, welcome back to Geography Guru channel. This is our second episode of class 10th Geography chapter number 1 संसाधन तथा विकास रिसोर्स एंड development. तो इसका दूसरा चैप्टर, दूसरा एपिसोड हमारा ये है पहले चैप्टर का, जिसमें हम बात करने वाले हैं संसाधन से रिलेटेड कुछ और टर्म्स की। हम बात करेंगे सस्टेनेबल development के बारे में, हम बात करेंगे Rio de Janeiro earth summit के बारे में, एजेंडा 21 और Resources Planning. तो हम शुरुआत करते हैं सबसे पहले सतत पोषणीय विकास या सस्टेनेबल development क्या होता है। सतत पोषणीय विकास एक इंपॉर्टेंट टर्म है, नई टर्म है जिसको विकास के संदर्भ में यूज किया जाता है और बहुत महत्वपूर्ण इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है आपके लिए। सतत पोषणीय विकास यानी हम आपके आसपास आप देख रहे होंगे सड़कें बनी हैं, आपने देखा होगा आपके शहर के आसपास हाईवेज बने हैं बने हैं जो शहर है वो फैलता जा रहा है, नई नई बिल्डिंगें बन रही है, नई नई कॉलोनीज बन रही है। क्या हो रहा है ये? ये विकास हो रहा है। विकास आपको समझ में आ गया होगा क्योंकि पिछले कुछ वर्षों से मोदी जी है, हर स्पीच में विकास की बात करते हैं, विकास रहता है, तो विकास आपको मोदी जी के कारण बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। यानी ये सब कुछ जो कुछ भी नया निर्माण हो रहा है वो विकास है। ओके, लेकिन ये सतत पोषणीय विकास है ज़रूरी नहीं है, सस्टेनेबल development है बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। सस्टेनेबल development एक नई टर्म है। अब हमें विकास की ज़रूरत नहीं है, यानी विकास नहीं चाहिए, हमें चाहिए सतत पोषणीय विकास, हमें चाहिए धारणीयता का विकास। एक ही चीज़ है, धारणीयता का विकास हो सतत पोषणीय विकास, यानी हमें कैसा विकास चाहिए? सतत पोषणीय विकास। तो चलिए हम जानते हैं ये सतत पोषणीय विकास है क्या। सतत पोषणीय विकास वह विकास है जिसमें हम पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना भावी पीढ़ी, आने वाली पीढ़ी को ध्यान में रख करके विकास करते हैं। यानी सतत पोषणीय विकास है वह विकास है जिसमें पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचाया जाता, आने वाली पीढ़ी को भी ध्यान में रखा जाता है। अगर हम पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहे हैं, जैसे हाईवे की मैंने बात की, विकास है, पेड़ों को काटा गया है, सतत पोषणीय विकास है? नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। आप अपने बुजुर्गों से बात करोगे, दादा दादी से बात करोगे, घर वालों से बात करोगे, वो बताएंगे कि आप जहाँ से शहर में जाते थे वहाँ पहले पेड़ ही पेड़ होते थे, शहर के बाहर इतने सारे जंगल होते थे, ये सब कुछ बताएंगे, ऐसा कुछ होता था। अब कहाँ गए? गायब हो गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कॉलोनीज बन गई है, कंक्रीट के जंगल बन गए हैं। तो विकास हुआ है लेकिन सतत पोषणीय विकास नहीं हुआ। तो सतत पोषणीय विकास क्या है? सतत पोषणीय विकास का अर्थ है कि वह विकास जिसमें पर्यावरण को नुकसान पहुंचाए बिना भावी पीढ़ी को ध्यान में रख करके विकास किया जाए। इसमें तीन चीज़ें शामिल होगी। पहला कि वह विकास जिसमें पर्यावरण को बिना, जो पर्यावरण को बिना नुकसान पहुंचाए हो। दूसरी इसमें शामिल होगी कि वह विकास जो आने वाली पीढ़ियों को ध्यान में रख करके किया जाए। और तीसरा शामिल होगा कि वह विकास जो सबके लिए एक समान हो, उसे हम सतत पोषणीय विकास कहेंगे। I hope ये आपके लिए क्लियर हो गया होगा। बहुत इंपॉर्टेंट टर्म है ये सतत पोषणीय विकास।
दूसरा जो है हमारा टॉपिक वो है एजेंडा 21। छोटा सा टॉपिक है लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है एजेंडा 21 क्या है। एजेंडा 21 सतत पोषणीय विकास के संबंध में संयुक्त राष्ट्र संघ की एक योजना है। क्या है ये? यो, जो यूएनओ है उसकी एक योजना है सतत पोषणीय विकास के संबंध में। उन्नीस सौ बानवे में, जिसके बारे में हम आगे पढ़ने वाले हैं, ब्राजील के रियो डी जेनेरो शहर में पहला पृथ्वी सम्मेलन होता है। फर्स्ट अर्थ समिट होता है। कब होता है? नाइनटीन नाइंटी, 1992 में। कहाँ होता है? ब्राजील के रियो डी जेनेरो शहर में होता है। क्या होता है? पृथ्वी सम्मेलन होता है। उसमें एजेंडा 21 को अपनाया गया था, यानी कि 21 जो बिंदु थे, मुद्दे थे, उन पर सहमति बनी थी। उन 21 मुद्दों में पूरे विश्व की समस्याएं थी। जो भी आपको याद रहे वो लिख सकते हो कि ये इसके ऊपर विचार किया गया था। इस प्रकार से 21 मुद्दे थे जिनके ऊपर सहमति बनी थी, जिनके लिए पूरे विश्व के देश है वो मिलकर के काम करेंगे। उसे एजेंडा 21 का नाम दिया गया था, क्योंकि उसमें कितने मुद्दे शामिल थे? 21 बिंदु, 21 मुद्दे शामिल थे। तो एजेंडा 21 क्या है? ये किसकी योजना है? ये संयुक्त राष्ट्र की एक योजना है, संयुक्त राष्ट्र संघ की एक योजना है। उन्नीस सौ बानवे में ब्राजील के रियो डी जेनेरो शहर में पहला पृथ्वी सम्मेलन होता है। उसमें विश्व के विभिन्न देश है वो 21 मुद्दों के ऊपर सहमत होते हैं। उसे हम एजेंडा 21 के नाम से जानते हैं। उसमें मुख्य तौर पर जिन पे सहमति बनी, जनसंख्या नियंत्रण, बढ़ती जनसंख्या एक समस्या तो नियंत्रण के लिए सहमति बनी कि प्रयास किए जाएंगे। प्रदूषण की समस्या के ऊपर चर्चा की गई, गरीबी उन्मूलन की बात की गई, सतत पोषण विकास है ये भी एजेंडा 21 में शामिल था, सबका एक समान विकास ये भी एजेंडा 21 में शामिल था। इसके अलावा बेरोजगारी, बढ़ते अपराध, ऐसे मुद्दे भी उसमें शामिल थे। तो इसे हम बोलते हैं एजेंडा 21। ओके, क्लियर। एजेंडा 21 कहाँ हुआ था ये पहला पृथ्वी सम्मेलन? ये पहला पृथ्वी सम्मेलन हुआ था ब्राजील के रियो डी जेनेरो शहर में, जो एक तटीय शहर है वहां पर हुआ था। दक्षिण अमेरिका का देश है ब्राजील। अब हम बात करते हैं पहले पृथ्वी सम्मेलन की। पहला पृथ्वी सम्मेलन, क्योंकि वही हुआ था तभी तो एजेंडा 21 है उसको अपनाया गया, वहीं पे सतत पोषण विकास की बात होती है। तो एजेंडा 21 कहाँ अपनाया गया? रियो डी जेनेरो में। कई बार एग्जाम में इस टाइप का क्वेश्चन भी होता है कि पहले पृथ्वी सम्मेलन के बारे में आप क्या जानते हो, या वन मार्क्स के क्वेश्चंस होते हैं, कब हुआ, कहाँ हुआ, किसने भाग लिया। तो चलिए डिटेल्स पता करते हैं क्या हुआ था। पहला पृथ्वी सम्मेलन है 1992 में, उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, ब्राज़ील के रियो डी जेनेरियो शहर में हुआ था। रियो डी जेनेरो शहर वही है जहाँ पे ओलंपिक गेम्स हुए थे, तो कुछ बच्चे शायद इस शब्द से, इस शहर से परिचित हों। पहले अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी सम्मेलन है वो ब्राज़ील के रियो डी जेनेरो शहर में जून उन्नीस सौ बानवे में होता है। इसमें 100 से अधिक देशों के नेताओं ने भाग लिया था।
More than hundred heads of the countries participate in that earth summit, first earth summit में उन्होंने भाग लिया था। इसमें उन्होंने किस मुद्दों पे चर्चा की? ये हुआ था पारिस्थितिक यानी कि पर्यावरण संरक्षण को लेकर के, सामाजिक आर्थिक विकास है उसके ऊपर चर्चा की गई थी कि कैसे विश्व का संतुलित विकास हो, उसके लिए सम्मेलन हुआ था। यानी कि पृथ्वी सम्मेलन है तो इसका मतलब पृथ्वी की, पूरे ग्लोब की, पूरे विश्व की कुछ समस्याओं पर चर्चा करने के लिए हुआ था ये। इसमें सतत विकास के लिए, सतत पोषणीय विकास के लिए सभी देशों ने एजेंडा 21 को अपनाया था। 21 मुद्दों पर सहमति बनी थी और उन्होंने ये प्रतिज्ञा ली थी कि हम अपने देश के लिए भी इसी प्रकार की योजना है उसको लागू करेंगे। तो ये था पहला पृथ्वी सम्मेलन। अब पहला पृथ्वी सम्मेलन जैसा हमने कहा एक लाइन में, तो हमने कहा कि ये किस लिए था, पर्यावरण और सामाजिक जो समस्याएं, पूरे विश्व की समस्याएं, उनके ऊपर चर्चा करने के लिए हुआ था। लेकिन कई बार ये पूछ लिया जाता है कि इसके उद्देश्य क्या थे, यानी क्यों हुआ। अगर ये थ्री मार्क्स में आए तो मैं कुछ आपको पॉइंट्स बताता हूँ कि ये क्यों हुआ। तो इसके मुख्य जो उद्देश्य थे उनमें से पहला जो उद्देश्य था इस शिखर सम्मेलन का, वो उद्देश्य था इक्कीसवीं सदी में वैश्विक सतत पोषणीय विकास हासिल करना। यानी पहला उद्देश्य था सतत पोषणीय विकास की दिशा में कदम उठाना कि कैसे सतत पोषणीय विकास हो। दूसरा उद्देश्य था जैव विविधता के संरक्षण के लिए। जैव विविधता जिसके बारे में हम नेक्स्ट चैप्टर में बात करने वाले हैं डिटेल में, बायोडाइवर्सिटी के बारे में। जो जीवों की विविधता है, जो वनस्पति की विविधता है, वो धीरे धीरे सिकुड़ती जा रही है, कम होती जा रही है, उसको कैसे बचाया जाए, ये भी एक उद्देश्य था, इस पर भी डिस्कस करने के लिए। तीसरा जो उद्देश्य था वो उद्देश्य था विभिन्न राष्ट्रों के बीच में साझा वेलफेयर, आवश्यकता या दायित्वों संबंधित मदद की सहायता से बीमारियों को ख़त्म करना। जो विश्व में कुछ ऐसी महामारियाँ हैं उनकी रोकथाम के लिए मिलकर के प्रयास करना, ये भी एक उद्देश्य था, इसके ऊपर भी डिस्कस किया गया था। और गरीबी उन्मूलन तथा पर्यावरणीय नुकसान जो है, पर्यावरण प्रदूषण है, इनकी क्षति को, गरीबी को कम करना और पर्यावरणीय उन्मूलन है उसको, जो पर्यावरण प्रदूषण है उसको रोकने के प्रयास करना। और भी ऐड कर सकते हो, जनसंख्या नियंत्रण है, ये भी एक मुद्दा था, इस पर चर, इस पर भी चर्चा करने के लिए इस सम्मेलन का आयोजन किया गया था। विश्व का जो असमान विकास है, अमीर अमीर होते जा रहे हैं, गरीब गरीब होते जा रहे हैं, ये भी एक उद्देश्य था। तो बहुत सारे उद्देश्य थे जिनको लेकर के यहाँ पर चर्चा की गई थी और जो प्रस्ताव पारित हुए, जिन पर सहमति बनी, वो कुल मुद्दे कितने थे? 21 थे, और इसीलिए उन मुद्दों को एजेंडा 21 कहा जाता है। तो दोनों क्वेश्चन आपस में कोरिलेटेड है, यानी पहला पृथ्वी सम्मेलन और उसी में जो प्रस्ताव पारित हुआ उसे हम एजेंडा 21 बोलते हैं। ओके, क्लियर। चलिए हम आगे बढ़ते हैं, हमारा आज के इस सेशन का, इस एपिसोड का लास्ट टॉपिक करते हैं, वो है संसाधन नियोजन।
संसाधन तो आपको पता चल गया होगा। अब ये नियोजन क्या भला, ये बता दूं कि नियोजन का अर्थ है प्लानिंग। प्लानिंग करना, आप प्लानिंग करते होंगे कई चीज़ों की, स्टडी की तो नहीं करते होंगे, लेकिन ज़रूर आप जब कहीं बाहर जाना हो, घूमने के लिए जाना हो, ज़रूर प्लानिंग करते हैं। स्टडी की भी कर लीजिए, अच्छी होती है। तो चलिए संसाधन प्लानिंग, ये चीज़ समझ में आ गई कि संसाधन प्लानिंग यानी संसाधन है, उनकी योजना बनाना, उनका नियोजन करना। क्यों करना? क्योंकि संसाधन है वो सीमित मात्रा में है, कुछ संसाधन है वो अनवीनीकरण योग्य हैं, कुछ संसाधन ऐसे भी हैं जिनका जो बहुत बहुमूल्य हैं, कीमती हैं, इसके लिए भी प्लानिंग की आवश्यकता है। संसाधनों का वितरण भी एक समान रूप से नहीं है, कहीं पे कम है, कहीं पे ज़्यादा है। विश्व के एक समान रूप से विकास के लिए, पर्यावरण प्रदूषण को रोकने के लिए, संसाधनों के अंधाधुंध उपयोग को रोकने के लिए, इन सभी कार्यों के लिए हमें संसाधन नियोजन की आवश्यकता है। ओके, क्लियर। कई बार पूछ लिया जाता है, हमें कॉमन सेंस के द्वारा भी पता होना चाहिए कि संसाधन नियोजन क्यों ज़रूरी है। सही से उपयोग करने के लिए, उनके अंधाधुंध उपयोग को रोकने के लिए, विश्व के एक समान विकास के लिए, पर्यावरण प्रदूषण को नियंत्रित करने के लिए, सतत पोषणीय विकास के लिए, आने वाली पीढ़ियों को के बारे में सोचने के लिए। कुछ संसाधन बहुत महंगे भी हैं, कुछ संसाधन अनवीनीकरण योग्य भी हैं। इन सब कारणों से हमें संसाधनों का नियोजन जरूरी है। अब जरूरी है, ठीक है, हो गया, लेकिन कैसे करें, क्या क्या होता है संसाधन नियोजन में? इसमें तीन स्टेप्स होते हैं संसाधन नियोजन में। सबसे पहला जो चरण होता है, यानी कि इसके सोपान या चरण कह सकते हैं, स्टेजेस कह सकते हैं। तो पहला जो चरण है उसमें संसाधनों की पहचान की जाती है। संसाधनों की क्या की जाएगी? पहचान कि हमारे पास क्या है। ओके, जैसे मान लीजिए कि आप बहुत ज़्यादा मोटिवेट हो जाते हैं कि चलिए हमें पढ़ना, अच्छे से स्कोर लेना है, स्कोर करना आपको, तो आपके लिए संसाधन क्या सिलेबस है। Social Science को ले लीजिए, तो आप सबसे पहले पता करोगे कि Social Science में है क्या, क्या पढ़ना है, कौन सा चैप्टर है, कितना बड़ा है, उसकी वेटेज क्या है। ऐसे ही संसाधनों की पहचान की जाती है, संसाधन है क्या, कहाँ है, तो उनकी पहचान की जाती है पहले चरण में। उनका सर्वेक्षण किया जाता है, रीजनल सर्वे किया जाता है, उनका मानचित्रण किया जाता है, खाका तैयार किया जाता है और उनके गुणात्मक और मात्रात्मक अनुमान भी लगाए जाते हैं, यानी कि कितना है और उसकी वैल्यू क्या, ये सब कुछ यानी कि पहचान की जाती है, अच्छे से जानकारी ली जाती है संसाधन के बारे में, तभी हम पता लगा पाएंगे ना, प्लानिंग कर पाएंगे। जैसे मैंने आपको टेंथ क्लास के सिलेबस की बात की, Social Science के, तो आप पता लगाओगे कितने चैप्टर्स हैं, किस चैप्टर में क्या है, कौन सा इंपॉर्टेंट है, कौन से में से क्या आने वाला है, कौन सा लेंथी है, ये सब कुछ आप करोगे। तो ये पहला चरण है जब संसाधनों की पहचान की जाती है, उनकी विशेषताओं के बारे में, उनकी मात्रा के बारे में, गुण के बारे में पता किया जाता है। उसके बाद दूसरा जो सोपान या चरण रहता है उसमें संसाधनों के विकास को लेकर के योजना लागू की जाती है, यानी कि इसमें टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी, कौशल, संस्थागत नियोजन, ये सब कुछ, यानी कि योजनाएं हैं, हमें पता चला, हमने योजनाएं बना करके उनको लागू किया।
उनके उपयोग के लिए सतत पोषणीय विकास या भविष्य के सोच करके हमने इसका योजना को लागू किया। तीसरा जो चरण है, उन योजनाओं में जो संसाधन विकास की योजनाएं हैं और राष्ट्रीय विकास की योजनाएं हैं, उनमें समन्वय स्थापित किया जाता है कि कैसे ये योजनाएं हैं वो एक ही दिशा में होनी चाहिए, क्योंकि हमारा लक्ष्य राष्ट्रीय विकास है। जैसे कि आपने Social Science के लिए आपने सोचा या आपने मैथ्स के बारे में सोचा, आपने मैथ्स को बहुत ज़्यादा टाइम दे दिया, अच्छा स्कोर आ गया वहाँ पे, लेकिन बाकी डूब गए सब्जेक्ट। तो क्या ये सही से प्लानिंग हो पाई? नहीं। इसके लिए ज़रूरी है कि हमारा तालमेल, ट्यूनिंग सब कुछ ठीक से हो। तो ये तीसरा चरण होता है। उसके बाद इसमें हम चौथा चरण ऐड कर सकते हैं। चौथा चरण हम ये कहेंगे कि उसके बाद जो योजनाएं उनका मिलान किया जाता है, क्या हमने टारगेट अचीव किया, अगर नहीं किया तो फिर दोबारा से पहले चरण से शुरू होते हैं, दोबारा योजना बनाई जाती है। जैसे आप मंथली अपने सिलेबस को डिवाइड कर लिया और उसके बाद आप खुद को चेक करते हो क्या सही से प्लानिंग के अकॉर्डिंग चल रहे हैं, नहीं चल रहे तो क्या करोगे आप, उसको रीसेट करोगे, रीशेड्यूल करोगे, रीस्टार्ट करोगे, फिर लग जाओगे, फिर जुट जाओगे और टारगेट को हासिल करके रहोगे। तो ये था नियोजन कि नियोजन क्या है और उसके विभिन्न सोपान या चरण क्या है। ये भी एक अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको लग रहा होगा मैं हर क्वेश्चन पे बोल रहा हूँ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट, लेकिन आपके चार सेट आने वाले हैं तो उसमें कौन सा क्वेश्चन आए, तो ये पिछले एग्जाम्स के बेस पे मैं बोल रहा हूँ। तो आज की जो सेशन है, एपिसोड है, तो उसका अगर मुझे एक क्वेश्चन चूज़ करना हो कि सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, तो वो है सतत पोषणीय विकास और एजेंडा 21। ओके, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाकी क्वेश्चन नहीं पढ़ोगे, आपको बाकी सारे क्वेश्चंस भी अच्छे से पढ़ना है। तो आज के लिए इस सेशन के लिए बस इतना ही। वीडियो को दोबारा देखिए, नोट्स प्रिपेयर कीजिए, लगे रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you, bye bye and take care.